अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. आज की रेसिपी हमारी है मैगी की रेसिपी, इंस्टेंट टू मिनट नूडल्स जो होते हैं, जो कि आप लोग खा खा के अगर बोर हो गए तो उसको थोड़ा सा नए स्टाइल में हम बनाने वाले हैं। तो चलें हम चलते हैं रेसिपी की तरफ़ कि हमने इसको कैसे बनाया और क्या क्या यूज़ किया। तो यहाँ पे सिंपल आपने करना ये है कि जिंजर, गार्लिक और ग्रीन चिलीज़ को चॉप कर लेना है और उसको टू टेबल स्पून बटर में आपने डाल के सौते कर लेना है। अगर बटर नहीं है तो आप नॉर्मल जो ऑयल होता है वो भी ले सकते हैं। बिल्कुल हल्का से इसको सौते करने के बाद जैसे ही इसका कलर थोड़ा सा चेंज होने लगे, आपने यहाँ पे प्रॉन्स यूज़ करने हैं। या ये तकरीबन 200 ग्राम के बराबर प्रॉन्स हैं तो वो इसमें हम डाल देंगे। अच्छा, जिन लोगों को प्रॉन्स पसंद नहीं है तो वो इसमें चिकन के क्यूब्स भी डाल सकते हैं, आपकी मर्ज़ी के ऊपर डिपेंड करता है। और यहाँ पे मैंने फ़िश बॉल्स शायद आपको जो लास्ट प्रोग्राम में मैंने बनाना बताए थे तो आप वो देख सकते हैं। ये फ़िश बॉल्स मैंने तीन चार ले लिए हैं। ये भी ऑप्शनल है, आपके पास है तो आपकी मर्ज़ी है, आप डाल दें, नहीं तो नहीं डालें। इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स मैं डाल रही हूँ वो सब आप अपनी मर्ज़ी से इसको चेंज कर सकते हैं, चिकन में, बीफ में, मटन में, ठीक है। और अब यहाँ पे हमने करना ये है कि इसमें दो कप हमने पानी डाल देना है भर भर के, क्योंकि थोड़ा सा ये होगा कि प्रॉन्स एंड फ़िश बॉल्स को भी हमने कुक करना है तो इसमें पानी ड्राई हो जाएगा, तो इसलिए ज़रा पानी हमने ज़्यादा डालना है। और इसके बाद इसके ऊपर हमने जो नूडल्स का टेस्ट मेकर होता है वो हमने डाल देना है इसके अंदर। आपको जो पसंद है मैगी आप वो वाला यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ दो फ्लेवर्स के यूज़ कर रही हूँ अलग अलग, तो वो मैं इसमें दोनों टेस्ट मेकर्स डाल रही हूँ। और बस इसके बाद मिक्स करने के बाद हमने यहाँ पे जो है चिली सॉस डाल देना है इसके अंदर। चिली सॉस से इसके अंदर बहुत ही मज़ेदार सा चटपटा सा फ्लेवर आएगा। सोया सॉस ऐड कर देंगे वन टू टेबल स्पून। थोड़ा सा स्पाइसी टच देने के लिए हम इसमें कुटी हुई लाल मिर्चें यूज़ करेंगे वन टीस्पून। तो लीजिए ऑलमोस्ट हमारे जो है prawns and fish balls ready हो चुके हैं, क्योंकि इनको तैयार होने में इतना टाइम तो लगता नहीं है। और बाकी का जो थोड़ा बहुत अगर कसर रह गई होगी तो वो जो है मैगी डालने के बाद उसमें पक जाएंगे। और अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं दो फ्लेवर्स वाले यूज़ कर रही हूँ, तो मैंने दोनों अलग अलग नूडल्स इसमें डाल दिए हैं। और अब इसके बाद हमने इसको लिड लगा के एक से दो मिनट के लिए कुक करना है। मैं ज़्यादा मैगी कभी भी नहीं पकाती हूँ, क्योंकि जब वो ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं तो मुझे मज़े के नहीं लगते। तो आप भी इसी तरह ट्राई कीजिएगा, जब ये थोड़े से इसमें कसर बाकी हो ना तभी आप नूडल्स को निकाल लिया करें, क्योंकि बाकी के ना वो गर्म पानी पानी जब तक इसका सूप गर्म रहता है तब तक वो उसमें पक जाती है, बाकी के नूडल्स उसमें ही तैयार हो जाते हैं।
अदरवाइज़ बहुत ज़्यादा ओवर कुक हो जाते हैं। तो लीजिए दो तीन मिनट की ये रेसिपी थी, जैसे कि मैंने आपको बताया था, सारी चीज़ें आपके पास पहले से अगर फ्रिज में मौजूद हो तो बस अभी से बनाइए इसको और फिर गर्मा गर्म इस ठंड के मौसम में इंजॉय कीजिए। मेरी ऑल टाइम फेवरेट है मैगी, तो मैं हर तरह से इसको नए नए तरीक़ों से हमेशा बनाती रहती हूँ और आपके साथ शेयर करती हूँ। और इसको हमने लेमन के साथ सर्व करना है, क्योंकि लेमन इसके ऊपर स्क्वीज़ करेंगे तो बहुत ही मज़ेदार सा ना चटपटा फ्लेवर आएगा। हरा धनिया और हरा प्याज भी इसके ऊपर हम डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।